साथ साथ यदि बात की जाए यूनाइटेड नेशंस जिसकी स्थापना जब की गई थी तो यह उम्मीद की गई थी कि तृतीय विश्व युद्ध नहीं होगा। यह माना गया था कि जब भी दो ताकतें मिलेंगी तो United nation security council उन सारी परिस्थितियों को रोकने का काम करेंगे। यहां पर एंटोनियो गुटेरस केवल दुख व्यक्त करते हुए दिखाई दे रहे हैं। Tonight I have only one thing to say from the bottom of my heart, President Putin, stop your troops from attacking Ukraine, give peace a chance. मतलब यह है too many people have already died. ये एंटोनियो गुटेरस यूनाइटेड नेशंस के अंदर बैठ करके भाषण दे रहे हैं। केवल और केवल दुख व्यक्त करने के अलावा इनके पास कुछ ऑप्शन नहीं बचा है। कहने का सीधा सा अर्थ यह है कि रूस के द्वारा यूक्रेन पर की गई कार्रवाई का कोई भी तोड़ नजर नहीं आ रहा।